नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं वन इंडिया, मैं हूं आपके साथ प्रशांत शर्मा। भारत बनाम श्रीलंका के बीच खेले जा रहे दूसरे टी20 अंतर्राष्ट्रीय मुकाबले में श्रीलंका ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 5 विकेट के नुकसान पर 183 रन बनाए। आपको बता दें कि आज लंकाई बल्लेबाजों ने भारतीय गेंदबाजों में जमकर मार लगाई, जहां आज सलामी बल्लेबाज पाथुम नसंका ने शानदार 75 रनों की पारी खेली। लेकिन आज लंकाई कप्तान dasun shanaka ने जो किया उसे शायद भारतीय टीम भूल नहीं पाएगी, खास करके harshal patel जिनके आखिरी ओवर में वो हुआ जिसकी शायद किसी ने भी उम्मीद नहीं की होगी। आपको बता दें कि श्रीलंका के कप्तान dasun shanaka ने आज महज 19 गेंदों का सामना करते हुए 47 रनों की ज़बरदस्त पारी खेली, जिसमें उनके बल्ले से 2 चौके और 5 ज़बरदस्त छक्के निकले। dasun shanaka उस वक्त बल्लेबाजी करने मैदान में उतरे जब उनकी टीम को रनों की काफ़ी दरकार थी और लंका टीम लगातार अपने विकेट गंवा रही थी, जिसके बाद Shanaka ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए रनों की झड़ी लगा दी। लेकिन आज Shanaka ने harshal patel की गेंदबाजी को पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया। dasun shanaka ने आज harshal patel के आखिरी ओवर में 22 रन बटोरे, जहां उन्होंने आखिरी 2 गेंद में 2 छक्के जड़ते हुए पारी का अंत किया। लेकिन आज उनकी इस बल्लेबाजी को देखकर harshal patel को ज़रूर ही वो मैच याद आया होगा जब जडेजा ने उनके एक ही ओवर में 37 रन जड़ दिए थे। बता दें कि आज Shanaka ने harshal patel के आखिरी ओवर में 2 चौके और 2 छक्के जड़ते हुए श्रीलंका को शानदार स्कोर तक पहुंचाया। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।